नमस्कार, मैं हूं शरद द्विवेदी और ख़ास पेशकश जो हमारी है बोलो बोलो मुंह तो खोलो, ये एक ऐसा प्रोग्राम है जो युवाओं का प्रोग्राम है और इस कार्यक्रम के ज़रिए हम जानने की कोशिश करते हैं कि इस मध्य प्रदेश का, इस देश का युवा जो बर्निंग टॉपिक्स हैं, जो ज्वलंत मुद्दे हैं, उनको लेकर वो क्या सोचता है। तो आज भी हम एक बेहद इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट को लेकर आपसे रूबरू हैं और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ये विषय रोजगारों, रोजगार का तो है ही और युवाओं से सीधे जुड़ा हुआ है। और हमारे साथ जो आज युवा हैं वो सब बहुत क्वालिफाइड युवा हैं, यानी आप समझ सकते हैं कि कितना युवाओं के लिए रोजगार का इम्पोर्टेंस है। यानी वो हाईली क्वालिफाइड होने के बाद भी अपने बेहतर भविष्य को लेकर चिंतित है। और मैं आंकड़े देख रहा था कि देश में इस समय साठ फीसदी से ज़्यादा ग्रेजुएट्स जो हैं वो बेरोजगार हैं। दावे कई होते हैं कि आ, बीते 45 सालों में बेरोजगारी का प्रतिशत काफ़ी ज़बरदस्त रहा है भारत में, ऐसे भी दावे आए हैं। हालांकि इनको लेकर ये कहा गया कि सरकार की तरफ से कि इन आंकड़ों में सच्चाई नहीं है। मध्य प्रदेश की बात करें तो बीते एक साल में 2018 की तुलना में 2019 में 27 लाख हो गई बेरोजगारों की संख्या और करीब करीब 7-8 लाख बेरोजगार बढ़ गए। तो आज हम इसी बेहद इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट पर बात करेंगे। जो युवा हमारे साथ हैं उनसे मिल लीजिए। मेरे साथ हैं अनुराग शेठ, बहुत स्वागत करता हूं अनुराग। और अनुराग आईआईटीएन हैं और आईआईटीएन होने के साथ वो काफ़ी खुलकर अपनी राय रखते हैं, अपनी बात कहते हैं। उनके साथ हैं अंजलि पलाट जो बीबीए कर रही हैं और आगे पोस्ट ग्रेजुएट के लिए जाना चाहती हैं। अनुराग और अंजलि दोनों का मैं स्वागत करता हूं। अनुषा चावला हैं, डॉक्टर अनुषा चावला कहूं मैं उनको, नागपुर से वो इस समय पढ़ाई कर रही हैं अपनी। और उनके पीछे हैं राहुल सिंगल जो आईआईटीएन है और इस समय एक मल्टीनेशनल कंपनी में काम कर रहे हैं। आ, साथ ही हैं यश गोपाल जो मैकेनिकल इंजीनियर हैं और उनके साथ हैं मनोज चतुर्वेदी जो एमबीबीएस पहले वर्ष के छात्र हैं गांधी मेडिकल कॉलेज से। सबसे पहले मैं बातचीत की शुरुआत अनुराग से करूंगा। अनुराग, आप किस तरह देखते हैं, एक बहुत कठिन चुनौती है ये रोजगार की, और आप उन युवाओं में से हैं जिन्हें भारत के श्रेष्ठ मस्तिष्क कहा जाता है, one of the finest brains जो हैं वो उनमें से आईआईटीएन कहे जाते हैं।
क्या लगता है आपको इस समस्या के केंद्र में क्या चीजें आप देखते हैं?
सर, Unemployment की जब हम बात करते हैं तो सबसे बड़ी और सबसे पहले जो हमारे सामने मुद्दा आता है कि जो हमारे देश में जिस तरीके की वर्किंग जिस तरीके का वर्किंग कल्चर है वो बहुत आज की डेट में एनालॉग है।
हम्म।
बहुत डिजिटल हम किसी तरीके से हो नहीं पा रहे हैं।
हम्म।
उस वजह से जब अगर इंडस्ट्रीज़ और जब बिजनेसेस उस चीज़ को अपना नहीं रहे हैं तो उस वजह से जो वर्किंग जनता है, जो लोग हैं, वो भी उस वजह से उस तरीके से अपना डेवलपमेंट नहीं कर पाते, जो दोनों तरफ से गैप होता है।
हम्म। हम्म।
Because वहाँ से डिमांड नहीं है उस तरीके की लोगों की, तो यहाँ पे उस तरीके की लोगों की स्किल डेवलपमेंट नहीं है, एंड स्किल डेवलपमेंट नहीं है इसीलिए डिमांड नहीं है।
हाँ।
तो ये दोनों तरफ से एक दूसरे को सेल्फ फीडिंग लूप बनाते हैं। तो एक ये बहुत बड़ा मसला है कि जब हम डेवलपमेंट की बात करते हैं तो हम हम अपने वर्किंग मॉडल्स में, हम सप्लाई चेन्स में उस तरीके के चेंज नहीं लाते जहां हमारे को बेटर वर्कर्स की और बेटर टेक्नोलॉजीज़ की ज़रूरत पड़े, और जहां पे इन ओवरऑल देखा जाए तो दोनों तरफ से और ओवरऑल देश का भी उस तरीके से फ़ायदा काफ़ी हो सकता है।
हम्म। जिम्मेदार कौन है इसके लिए?
जिम्मेदार सिस्टम है सर, because again क्योंकि दोनों तरफ से ये चीज़ प्रॉब्लम है, डिमांड नहीं है तो उस तरीके का स्किल डेवलपमेंट नहीं है।
हम्म। हाँ।
जिस दिन डिमांड आएगी, जैसे हम इससे पहले बात कर रहे थे, अगर कोई कंपनी आ रही है कहीं किसी जगह रिक्रूटमेंट करने, लेकिन जब बच्चों की उस तरीके की डेवलपमेंट नहीं है, उन उस उतने ही उन लोगों के पास स्किल्स नहीं है, तो कंपनी नहीं ले जाती।
हम्म। हम्म। हम्म।
बट जिस तरीके से हम देखते हैं अगर कोर्स में चेंज या करिकुलम में चेंज आता है, वहीं वो बच्चे एम्प्लॉयबल हो जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो दोनों तरफ से वो चीज़ चेंज आना ज़रूरी है। कंपनीज़ की भी डिमांड उतनी होनी चाहिए और यूनिवर्सिटीज़ और स्किल डेवलपमेंट एजेंसीज़ की भी उतनी करिकुलम में उतनी एफिशिएंसी होनी चाहिए कि वो इस तरीके की चीज़ों को फैसिलिटेट कर पाएँ।
एक चीज़ मुझे बहुत ईमानदारी से बताइएगा कि क्या आईआईटी में होने के बाद या उससे गुजरने के बाद आप अपने भविष्य को लेकर पूरी तरह आश्वस्त हैं या फियर है?
जी सर, फियर है, बट मेरे को इतना यकीन है कि मेरे को कभी आ, खाने की दिक्कत नहीं आएगी या मेरे को कभी रहने की दिक्कत नहीं आएगी, उतना मेरे को आश्वासन है।
लेकिन ये बात एक आईआईटीएन हमसे कह रहा है कि खाने की दिक्कत नहीं आएगी।
वही है, अगर मैं जैसे मैं अपना पर्सनल बताऊं, मेरे को बिजनेस करना है, तो मेरे पास इतना कॉन्फिडेंस है कि आज की डेट में अगर मैं किसी बिजनेस को स्टार्ट करता हूँ, दो साल बाद वो नहीं चलता तो मेरे पास जॉब सिक्योरिटी है, मेरे को कहीं भटकना नहीं पड़ेगा जॉब ढूंढने के लिए, इतना मेरे पास कॉन्फिडेंस है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और ये चीज़ का कॉन्फिडेंस मैं हंड्रेड एंड टेन परसेंट जिस तरीके का एनवायरनमेंट है इस कंट्री में और जिस तरीके की एक सोशल स्टैंडिंग है इस इंस्टीट्यूशन की या इन यूनिवर्सिटीज़ की, वो उस चीज़ को पूरा क्रेडिट जाता है कि जिस तरीके से वहाँ से बच्चे निकलते हैं, they are in comparison to the normal जनता या नॉर्मल फोक जो निकलता है, थोड़ी सी उसमें बच्चों में एक स्टैंडिंग थोड़ी सी रहती है because environment उस तरीके का है।
कमाल है। हम्म। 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 चलिए, लेकिन कमाल की बात निकल कर आई है साहब सामने कि एक आईआईटीएन जो है वो भी अपने फ्यूचर को लेकर बहुत आश्वस्त नहीं है, लेकिन उसको ये भरोसा है कि वो कर लेगा, अच्छे से कर लेगा, ठीक ठाक कर लेगा, और ये कॉन्फिडेंस उसको दिया है उसके इंस्टीट्यूशन ने, आईआईटी ने ये कॉन्फिडेंस दिया हुआ है। चलिए मैं आता हूँ अंजलि की तरफ। अंजलि, बीबीए आप कर रही हैं और कॉन्फिडेंस है पूरा कि नौकरी मिल जाएगी, या धारा में बहने जैसा है ये कि बीबीए एमबीए अच्छा है, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है, फिर पोस्ट ग्रेजुएशन कर लेंगे, या फिर आप जो सिनेरियो पे नज़र डालती हैं आपको लगता है कि बहुत सब कुछ बहुत अच्छा होगा आपके लिए?
सर ये बहुत ही डाइसी है, सब कुछ बहुत अच्छा होगा because BBA बहुत लोग करते हैं, एमबीए भी बहुत लोग करते हैं, तो हम मैं भी उसी एक ग्रुप का एक हिस्सा हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बहुत डाइसी सिचुएशन है कि पता नहीं होगा या नहीं होगा।
हम्म।
तो इसलिए मैं मेरे हिसाब से मेरे को एमबीए मतलब पूरा एमबीए करने में नहीं है, मैं फैशन इंडस्ट्री में जाना चाहती हूँ, तो मैं उसमें मा, मास्टर्स करना चाहती हूँ।
हम्म।
तो मुझे लगता है I am not sure कि सारे ही एमबीए जो स्टूडेंट्स होते हैं वो सक्सेसफुल हो पाते हैं।
तो ये निफ्ट के बजाय आप इधर कैसे आ गई, बीबीए में कैसे आ गई?
सर मैनेजमेंट दोनों में होता है, तो मैंने अंडर ग्रेजुएशन बीबीए से किया एंड फिर मैं मास्टर्स इन फैशन करना चाहूँगी, ऐसा।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म। तो ये आपको जो ये जो आपका लेवल है, ये जब आपको लगा कि आप तो आपके व्यक्तित्व में तो फैशन इंडस्ट्री बनी हुई है, ये आप ही ने सोचा या आपके पेरेंट्स ने सोचा या आपके दोस्तों ने सोचा आ, या आपके इंस्टीट्यूशन ने आपकी मदद की कि अंजलि तुम तो गलत जगह हो, तुम्हें जाना चाहिए फैशन में?
नहीं सर, ये मैंने खुद से ही सोचा। मैंने इंटर्नशिप्स करी काफ़ी और मेरा इस फील्ड के है, मतलब मुझे काफ़ी इंटरेस्ट है इस फील्ड में, तो मैंने सोचा कि मैनेजमेंट को कॉमन रखते हैं और फैशन एक नया अपन ले आते हैं उसके बीच में।
हम्म। हम्म।
तो what I am trying to do is मैं मैनेजमेंट में फैशन में मैनेजमेंट करना चाह रही हूँ। तो मास्टर्स इन फैशन मैनेजमेंट करके कोर्स होता है वो।
हम्म। मतलब एक बात साफ है कि हमारा स्कूल हमें ये नहीं बताता है कि हमें क्या चुनना है आगे जाके। सब सहमत हैं आप?
सर वो यस सर, yes sir.
बिल्कुल नहीं बताता हमारा स्कूल। हाँ।
एनवायरनमेंट में रह के खुद को देख के कि खुद में कितनी कैपेबिलिटीज़ हैं, किसको क्या पसंद है, उस हिसाब से ही हम आगे जाके अपना करियर चूज़ कर पाते हैं।
और हम जब बीबीए में आ जाते हैं या बीए करते हैं या एमबीबीएस करते हैं, तब भी हमें ये नहीं बताता कोई कि आप ये जो कर रहे हो शायद आपको ये नहीं करना था।
सर बहुत लोग ऐसे हैं अभी भी जो इतनी अच्छी अच्छी डॉक्टर की डिग्री लेके हैं या इंजीनियर हैं, पर वो आगे जाके कुछ और ही बन जाते हैं।
हम्म। हम्म।
या कुछ लोग ऐसे हैं जो बैंक्स के लिए एग्ज़ाम क्लियर कर देते हैं, जॉब भी कर लेते हैं, बट फिर उन्हें कुछ साल बाद समझ में आता है कि मैं खुद को इस फील्ड में पूरी लाइफ काम करते हुए नहीं देख सकता, तो फिर वो चेंज कर लेते हैं अपनी फील्ड।
हम्म हम्म। बिल्कुल सही कहा आपने। और ये सवाल मैं भी खुद से पूछता हूं कि मैंने बीएससी क्यों किया, फ्रॉग के डिसेक्शंस क्यों किए, कॉकरोच और केचुए को क्यों मैंने काटा, जबकि मुझे बात करनी थी कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री तो ये मैंने क्यों किया, लेकिन इसका कोई उत्तर मुझे नहीं मिलता है सिवाय इसके कि मैं अज्ञानी था, मुझे पता नहीं था।
हाँ।
चलिए, ये भी एक बड़ी अच्छी बात सामने आई कि हमारे इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो हमें ये बताते ही नहीं हैं कि हमारा व्यक्तित्व कैसा है और किस विधा में हम आगे बढ़ सकते हैं। या तो हम अपने पेरेंट्स की महत्वाकांक्षाओं की नाव पर बैठकर हिचकोले खाते हुए आगे बढ़ते हैं, और या फिर हम ही तय कर लेते हैं कि हमें जर्नलिस्ट बनना है, अभिनेता बनना है, या जो भी हम चाहते हैं हमें बनना है। मैं आता हूं अनुषा की तरफ। अनुषा, आप, आपके पिता भी एक नामचीन चिकित्सक हैं मध्य प्रदेश के, तो क्या ये वहीं से प्रेरणा थी या फिर आपको लगा कि नहीं?
जी। जी। अ, अगर एक फैमिली में डॉक्टर रहते हैं तो एक ऐसा सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी जाग जाती है कि इतना बड़ा सेटअप है तो हम उसको कैरी फॉरवर्ड करेंगे आगे।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो उसके साथ साथ मेरे फादर के साथ साथ मेरी मदर भी डॉक्टर हैं और मेरा जो एल्डर ब्रदर है वो भी एमबीबीएस कर चुका है, अभी पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा है।
हम्म,
तो इतना जब पूरा फैमिली बैकग्राउंड ऐसा था तो एक ऐसा अ, एक मतलब वाइब क्रिएट हो जाती है घर में कि डॉक्टर ही है, मतलब वो सम अनसेड थिंग्स होती हैं कि वो समझ ही आ जाता है कि यही करना ही है।
करना है। लेकिन अब सरकारी नौकरी एमबीबीएस में अपना सुनहरा आकर्षण खो चुकी है।
नहीं, नहीं। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। वो तो आप जहाँ जब आप चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं तभी आपको पता चलता है कि आपको उसमें एक्चुअल इंटरेस्ट है।
नहीं है जी, है, हाँ।
अब जैसे इलेवन ट्वेल्थ में आप इतने गलिबल रहते हैं कि you have no idea what you have to pursue further.
हम्म,
उस टाइम पे अगर मैं कुछ और करती तो मैं अभी उतनी सेटिस्फाइड नहीं रहती जितनी मैं हूँ।
हम्म,
अभी I have a secure future, I am sure of a secure future.
पक्का?
यस, yes, no no सर, डॉक्टरी एक ऐसी फील्ड है जहाँ पे एम्प्लॉयमेंट हंड्रेड परसेंट होती है।
कोई कोई चिंता नहीं है? अच्छा, हाँ, हाँ, हाँ,
अब आपको वहाँ पे आगे जाके आपको कितना एक्सपोज करना है खुद को, कितना ग्रो करना है, that is secondary, पर एम्प्लॉयमेंट सबको होती है।
हम्म,
In fact we are being paid by the we have to pay the government to you know render us unemployed for some time.
हम्म,
एक बॉन्ड करके एक uh, वो रहती है जो फाइव इयर्स एमबीबीएस के बाद कंपलसरी बॉन्ड वन ईयर सबको करना रहता है।
हम्म। लेकिन इतनी कठिन पढ़ाई काफी कठिन मानी जाती है, आपने सिर्फ इसलिए ली है कि आपका भविष्य सुरक्षित है?
जी
क्यों ये सुनहरापन इसमें दिखता है आपको?
सर, आसान तो कुछ भी नहीं है
आपको सुनहरापन नहीं दिखता एमबीबीएस में?
सर। एमबीबीएस की रिस्पेक्ट ही अलग होती है सर।
जी।
सर पढ़ाई तो अब आसान तो कुछ भी नहीं है। अब हम लोग एक जनरल पॉपुलेशन देखें तो उनको पढ़ाई डिफ़िकल्ट लगती है, पर बाकी फील्ड्स में भी कुछ भी आसान तो नहीं है।
हम्म,
अगर किसी और को कोई और फील्ड परस्यू करनी है तो वो भी आसान तो है ही नहीं।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो डिफ़िकल्टी की तो बात सेकेंडरी होती है ना। अगर आपको करना है you will decide you have to do it and then you will do it anyway.
लेकिन एक बड़ा इन्वेस्टमेंट, अगर आपको अपना नर्सिंग होम चलाना है, फिर उसमें इन्वेस्टमेंट, फिर किसी इतना कंपटीशन, ये सारी चीजें क्यों एक, एक सिक्योर आप मानती हैं जॉब है एमबीबीएस करने के बाद भी एक सिक्योर लाइफ है आपकी?
जी सर, सिक्योर जॉब के अलावा when a doctor treats a patient, उसके बाद जो पेशेंट जो डॉक्टर को बोलता है कि thank you so much, you saved my life, that feeling has no match.
हम्म, hmm, अच्छा, ये ये तो एक इमोशनल बात हो गई।
उसके लिए anything you can give up anything on that.
हम मैं फिर हम उस मुद्दे पे लौटते हैं जिस पर हम यहाँ बात कर रहे हैं।
जी।
आपको क्या लगता है कि आ, हम जो बेरोजगारी का ये सब्जेक्ट लेकर हम डिस्कस कर रहे हैं, आ, आप अपनी फ्रेटर्निटी में, यानी आप जो चिकित्सक, युवा चिकित्सक हैं, उनके बीच में ये मसला किस तरह से डिस्कस होता है?
जी। जी। सर अ, मैं कहना चाहूँगी कि सेक्टर सैचुरेशन का एक फिनोमेना है जो सबको समझना चाहिए अभी।
जी।
मतलब अगर आप देखें तो अ, जैसे जो लोग नीट यूजी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, जैसे उन्होंने भी अभी नीट दिया, तो इस साल नीट में फर्स्ट रैंक जो थे ए I R one, उनके full on full hundred percent marks थे।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा इसलिए हो रहा है कि अभी अगर आप किसी से पूछें आपको क्या बनना है, तो उनके पेरेंट्स उनको जो उनके जो वैरायटी ऑफ इंटरेस्ट्स है उसमें सपोर्ट नहीं कर पाते हैं।
हम्म।
मतलब हर पेरेंट चाहता है उनका बेटा डॉक्टर बने, हर पेरेंट चाहता है उनका बेटा इंजीनियर बने।
हम्म। हम्म।
उसकी वजह से वहाँ पे जो इंक्रीज्ड कंपटीशन है जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में है, उसकी वजह से we are losing very bright minds.
हम्म। हम्म। अच्छा।
सर मतलब सीट्स उतनी ही हैं, सीट्स बढ़ रही हैं, पर उस लेवल पे नहीं बढ़ रही जितने लेवल पे लोग उसमें अपना अपने आप को डिवोट कर रहे हैं। तो अभी मेरे हिसाब से स्मार्ट डिसीजन ये है कि अगर वहाँ पे सैचुरेशन आ चुका है and you are not very sure, तो आपको किसी और सेक्टर में अप्लाई करना चाहिए।
अच्छा। हम्म। हम्म।
जैसे अगर डॉक्टरी में कंपटीशन इतना है तो आपको लग रहा है आप नहीं कर पाएंगे आगे, तो आपको किसी और फील्ड को स्टार्टिंग से ही परस्यू करना चाहिए।
हम्म। हम्म। तो being an young student of MBBS, आपको लगता है कि इस फील्ड में सैचुरेशन ने दस्तक दे दी है?
जी सर, कॉम्पिटिटिव लेवल्स पे तो दे दी है, स्टडी लेवल पे तो दे ही दी है।
ओहो।
Sir, lakhs of people are competing not only for MBBS, not only for NEET UG, for IITs, for every, you know, every uh, possible and conventional uh, methods of, you know, jobs.
हम्म हम्म।
उनके लिए तो अभी कंपटीशन बढ़ ही रहा है।
कंपटीशन बढ़ रहा है।
सर अलग सेक्टर्स है, जैसे आर्किटेक्चर वगैरह में अगर अभी जाते हैं तो वहाँ पे अभी एक्सपोजर काफ़ी अच्छा मिल सकता है, ऐसा मेरा मानना है।
अच्छा, तो मतलब ब्लाइंडली ये आपका message है कि ब्लाइंडली आप मत जाइए।
Yes sir, yes sir. सर लोग मतलब पेरेंट्स इन्फ्लुएंस में आके हर कोई डॉक्टर हर कोई इंजीनियर बनना चाहेगा तो फिर मतलब they are wasting their capabilities.
हाँ, Very true.
This is what I wish.
चलिए मैं पीछे की तरफ रुख करूंगा और राहुल हमारे साथ हैं। राहुल बहुत ही वोकल हैं और जैसे हमारे शेठ साहब हैं, क्योंकि आईआईटी के जो बंदे हैं मैंने उनको बड़ा असर, बड़ा स्मार्ट देखा। माफ़ कीजिएगा बाकियों के प्रति डॉक्टर चावला या अंजलि या मनोज जी, इनके प्रति मेरा कोई वो नहीं है, ये लोग भी इक्वली बहुत अच्छे होंगे ही, लेकिन आईआईटी की कुछ बात अलग है। या तो आप कहिए कि एक साइकोलॉजिकली मेरे दिमाग में ये चीज़ बैठ गई। भला राहुल, आप किस तरह देखते हैं इस प्रॉब्लम को ओवरऑल और आपको क्या लगता है, क्योंकि आप तो श्रेष्ठ मस्तिष्क हैं, जैसे सब बैठे हैं यहाँ, उन्हीं में से आप एक हैं, लेकिन जिस तरह की बात हम कर रहे हैं कि प्रॉब्लम आखिर कहाँ अटक रही, साठ फीसदी से ज्यादा ग्रेजुएट्स के लिए हमारे पास नौकरियां नहीं।
सर बहुत सारे रीज़न हैं। जैसे एक रीज़न मैम ने भी कहा कि लोग अब प्रोफेशन खुद नहीं चुनते हैं, जैसे लोगों के पेरेंट्स प्रोफेशन चुनते हैं।
हम्म
जैसे मैं अपना एग्जांपल दूंगा तो बचपन में मुझे बस बोला गया तुम्हें इंजीनियर बनना है, तो I thought हाँ मेरे को इंजीनियर बनना है, और मैं पढ़ाई करता रहा।
हम्म हम्म
फिर मेरा मैथ्स अच्छा तो eventually I got into the IIT.
हाँ।
वहाँ पे दो साल मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ के समझ में आया कि मैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग नहीं बना हूँ और eventually I land up in a consulting job.
हाँ। हाँ।
तो सेम चीज़ बहुत सारे जगहों पे हो रही है कि लोग ब्लाइंडली फॉलो कर रहे हैं, mainly maybe because a lot of parents जब उनकी जनरेशन थी, लाइक नाइन्टीज़ में इंजीनियरिंग का काफ़ी स्कोप था क्योंकि इंडिया उस समय लिबरलाइज हुआ था, बाहर की बहुत सारी कंपनी आनी शुरू हुई थी।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ।
तो एट that time आप अगर आप सिर्फ इंजीनियर भी हो, you are getting a jobs.
हम्म।
तो वही पर्सपेक्टिव पेरेंट्स का भी बना हुआ है और बच्चे ब्लाइंडली उसको फॉलो करते जा रहे हैं और इस वजह से बहुत कम सेक्टर्स में लोग बहुत ज़्यादा अप्लाई कर रहे हैं, इस वजह से Unemployment बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, जैसे in engineering.
हम्म। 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 हम्म।
But although I think doctors की अभी भी कमी है, तो डॉक्टर्स तो बनने चाहिए इस देश में, बहुत कम डॉक्टर्स हैं क्योंकि जो हाँ मतलब I agree कि everyone can not become a doctor, but still doctors की तो एक्चुअली बहुत कमी है।
Very true. हम्म।
लाइक हम देखें लॉयर्स की काफ़ी कमी है इंडिया में।
आ, आप वास्तव में इंजीनियर बनना चाहते थे या बना दिए गए?
मतलब मैं कहूँगा मैं, मैं इतना कहना नहीं चाहिए, ब्रेन वॉश था कि I thought कि मैं इंजीनियर कुछ बन ही नहीं सकता, टू बी ट्रू। इलेवेंथ में I thought कि मेरे को पीसीएम आता है तो मैं इंजीनियर ही बन सकता हूँ, तो आई स्टडीड फॉर इंजीनियरिंग और इवेंचुअली बिकेम एन इंजीनियर।
हम्म। सर ये भी बड़ी कमाल बात है, क्योंकि मुझे ये लगता है कि एक बच्चे को आप क्या इतना ब्रेन वॉश कर देते हैं कि उसकी इच्छाएँ खत्म हो जाती हैं। वो यही सोचता है कि उसका जन्म एक मिशन के लिए हुआ है, इंजीनियर बनने के लिए।
हाँ सर, सैडली इट्स ट्रू। मतलब मेरे, मैंने अपने साथ अपने काफ़ी कलीग्स को भी देखा था जो भी मेरे साथ पढ़ाई करते थे, और मतलब हमारे यहाँ से I think दस या पंद्रह प्रतिशत लोग ही अपनी एक्चुअल फील्ड में गए जो पढ़ रहे चार साल।
ठीक, ठीक कह रहे हैं आप, बिल्कुल ठीक बात। हम्म, हम्म,
मैक्सिमम कुछ लोग आई ए एस के लिए चले गए, कुछ लोग इंजीनियर बन गए, काफ़ी सारे लोग तो ड्रामा में चले जाते हैं।
हम्म, हम्म,
आजकल आप देखेंगे काफ़ी सारे लोग ड्रामा कर रहे हैं, कुछ लोग पॉलिटिक्स में चले जाते हैं।
हाँ,
मेरे कुछ दोस्तों ने पॉलिटिक्स कंसल्टिंग ज्वाइन कर ली।
हाँ।
तो people are doing various things, not become an engineer what they suppose to become.
आपने जो पढ़ाई की और आज आप जहाँ हैं, आप संतुष्ट हैं?
सर संतुष्टि तो नहीं है, क्योंकि संतुष्ट I think नहीं होना चाहिए किसी को अगर आपको आगे बढ़ते रहना है। बट हाँ, मेरे को ऐसा लगता है कि आईआईटी की पढ़ाई से मैंने कुछ और चीज़ें सीखी हैं। जैसे अगर आप कोई भी, अगर आप कोई इतना कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको है कि आप हार नहीं मान सकते, आपको खुद पे भरोसा रखना है।
हम्म, हम्म,
जैसे my friend told me that IIT gives you confidence.
Hmm,
Like अगर आप स्कूल में फर्स्ट आते हैं तो आप खुश होंगे, अगर आप नेशनल लेवल पर फर्स्ट आएंगे तो बहुत ज़्यादा खुश होंगे, specially if you go to IIT and अगर आप वहाँ पे भी ठीक ठाक परफॉर्म कर रहे हैं तो वो जो कॉन्फिडेंस आपको देता है, इसलिए लाइफ में आप बहुत ज़्यादा नोटिस करेंगे आजकल कि बहुत सारे आई आई टी डिफरेंट फील्ड्स में जा रहे हैं confidently, becoming an entrepreneur, doing random things, because they have the confidence they can do anything.
हम्म, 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 ठीक है। hmm.
और अगर कुछ लैब्स भी हुआ तो वापस कोर जॉब पे आ जाएंगे।
ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि कम से कम एक आईआईटीएन को एक कॉन्फिडेंस तो मिलता है कि वो अपनी ज़िंदगी को बेहतर ट्रैक पे ले जा सकता है। क्या एक प्लेन ग्रेजुएट बीए, बीएससी, बीकॉम को ये कॉन्फिडेंस मिलता है, या करने के बाद उसको ऐसा लगता है कि वो किसी अंधे कुएं में उतर गया? यश, आपने मैकेनिकल इंजीनियरिंग की और फिर आपने, अ, अखिल भारतीय सेवा का रुख किया, क्यों?
घर वालों से कोई मेरे को इतना ज़्यादा कभी भी प्रेशर नहीं रहा है कि आपको इंजीनियर ही बनना है, आपको डॉक्टर बनना है।
हम्म।
दे वर लाइक कि आपको जो बनना है आप फ्री हैं।
हम्म।
तो मेरे बहुत सारे दोस्त थे, मैंने मैथ साइंस लिया था, मेरे बहुत सारे दोस्त थे जिन्होंने मैकेन मतलब इंजीनियरिंग करने का सोचा था, जो कि आई आई टीज़ में कुछ कुछ हैं भी आज भी। और इसी चीज़ से मुझे एक इंजीनियरिंग की तरफ लगा कि हाँ मैं इंजीनियरिंग कर सकता हूँ। और मेरा एक शौक़ था कि मुझे व्हीकल्स से काफ़ी ज़्यादा मतलब अच्छा लगता था, मुझे गाड़ियों के बारे में जानना अच्छा लगता था, ऑटोमोबाइल सेक्टर के बारे में जानना अच्छा लगता था।
हम्म। हम्म।
That's why I chose mechanical engineering.
हम्म।
और जब मैंने 2015 में जब कॉलेज ज्वाइन किया, उस टाइम पे मैकेनिकल इंजीनियरिंग काफ़ी बूम पर थी।
हम्म।
और जब मैं एंड अप किया 2019 में, तो काफ़ी ज़्यादा उसका सेक्टर जो था वो डाउन हो गया।
हम्म।
और जब मैं इंजीनियरिंग कर रहा था तो उस बीच जो second year and third year जब आया, जब सेकेंड ईयर थर्ड ईयर आते आते मुझे ये लगने लगा कि मैं इंजीनियरिंग के लिए शायद नहीं बनाऊँ, क्योंकि जैसे मैं बाहर निकला, जैसे मैंने अपने आप को एक्सप्लोर करना शुरू किया, एक्सप्लोर करने के बाद मुझे पता चला कि दुनिया में ऐसी बहुत सी चीज़ें जो कि इंजीनियरिंग से परे भी हैं, जिनके लिए हमें जाना चाहिए, जो कि लोग देख नहीं रहे आज की डेट में कि इंजीनियरिंग और डॉक्टरी जैसा कि चल रहा है, इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, और आज की डेट में मैंने बहुत सारे ऐसे यंग स्टूडेंट्स भी देखे हैं जो कि नए नए प्रोफेशंस में जाना चाहते हैं और जो जा भी रहे हैं, जो कि एक बहुत अच्छी बात है कि इस चीज़ से हमारे Unemployment भी काफ़ी कम होगा, क्योंकि इंजीनियर्स ही।
हम्म। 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 लेकिन इसके लिए आपकी फैमिली ने आपको अलाउ किया, उनका प्रेशर नहीं था कि आप नौकरी करिए।
जी। जी।
अगर कोई ज़रूरतमंद होता जिसकी ये स्थिति नहीं होती, शायद वो नहीं कर पाता।
जी जी। बट सर ऐसा नहीं है कि फैमिली ने अलाउ किया, फैमिली ने अलाउ किया, बट मुझे उतनी ज़्यादा सुविधाएँ कभी नहीं दी, एवर मतलब ओवर सुविधाएँ कभी नहीं दी कि जिससे कि मैं बिल्कुल एकदम कुछ ना कर पाऊँ। ऐसी सुविधाएँ भी हो जाती हैं कभी कभार।
हम्म।
मैं जब फर्स्ट ईयर में था तब से मैं होम ट्यूशन्स पढ़ा रहा हूँ, मैं अपना स्वयं का खर्चा खुद देखता हूँ, और जो कि आज मुझे कहीं ना कहीं सेल्फ डिपेंडेंट होने पे एक अच्छा लगता है कि हाँ मैं खुद पे डिपेंडेंट हूँ।
हम्म। वेरी गुड, बहुत अच्छा। हम्म।
और ये चीज़ें मेरे शायद एथिक्स भी हैं कुछ, जो मेरी सिविल सेवा परीक्षाएं में भी काम आएंगे, और मुझे काफ़ी चीज़ें इन्फ्लुएंस करती हैं जो कि इंजीनियरिंग करने के बाद मुझे लगा कि मैं शायद इंजीनियरिंग के लिए सिविल सर्विसेज के लिए बनाऊँ, तो इसलिए मैं उसकी तरफ रुख कर गया हूँ।
निश्चित तौर पर, निश्चित तौर पर। काश ये चीज़ें हमें पहले पता चल जाएं कि हमें क्या करना है।
जी सर।
अंजलि को फैशन में आना है, है ना। जैसे मैं बात करूं राहुल की, राहुल भी पता नहीं क्या एक्सप्लोर करना चाह रहे होंगे। ये इनके मन में शायद, क्योंकि इन्होंने बहुत खूबसूरत शब्द इस्तेमाल किया कि इतनी ज़बरदस्त ब्रेन वॉशिंग हो गई। जैसे किसी हम देखते हैं ना कि किसी डिटेक्टिव, दुनिया की किसी नामचीन डिटेक्टिव एजेंसी के एजेंट को तैयार किया जाता है तो उसके उतना प्लेन कर दिया जाता है कि वो कुछ सोचता ही नहीं है, उसको लगता है कि एक मिशन है उसका काम। तो हम देखते हैं कि एक तरफ ऐसे युवा भी हैं जिनको मिशन एजेंट की तरह तैयार कर रहे हो आप, तो ये बहुत अच्छी बात है कि, लेकिन ये कहीं ना कहीं पीड़ा भी देती है कि आखिर हम ऐसे सिस्टम में क्यों नहीं है जहाँ हमें ये पता तो चले मेरे भीतर क्या अच्छा है या क्या मुझे पसंद है।
Yes sir,
चलिए मैं मनोज की तरफ आता हूँ। मनोज, आप संतुष्ट हैं? डॉक्टर ही बनना चाहते थे?
यस सर, एक्चुअली था क्या कि मेरे पापा एक वेटनरी डॉक्टर हैं, तो बचपन से मैंने उनको देखा है दवाइयों के नाम ये सब किस तरह, मतलब उनकी स्किल मुझे बहुत अच्छी लगती थी कि नहीं सर, ब्रेन वॉशिंग कहना इसको सही नहीं होगा because उस टॉपिक पे मैं अभी आता हूँ।
हाँ। हम्म। हम्म। तो आप भी ब्रेन वॉश हो गए सर? हाँ, जी जी। हाँ।
Because था क्या कि कभी कभार उनके साथ गए, वहाँ देखा तो एनिमल का जो ओनर है उनको बता रहा है सर इसको ये हो रहा है, ये हो रहा है, उसके थ्रू आप खुद उसको सही तरह से डायग्नोज करके एक जो है कंक्लूजन पे पहुँचना, एक करेक्ट कंक्लूजन पे पहुँचना और उस तरह से उसको प्रिस्क्रिप्शन देना, तो ये आर्ट मुझे कहीं ना कहीं फैसिनेट किया इसने।
हम्म। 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 हम्म।
और सर जहाँ तक रही ब्रेन वॉशिंग की बात, तो फिर ये मैंने ऑब्जर्व किया है, जैसे, जैसे हम बात कर रहे थे कि बच्चे को फ्रीडम होनी चाहिए जब, because एक पहला पड़ाव जिसको हम कह सकते हैं वो 11th class में जब बच्चा एंटर करता है तो वहाँ उसे अपने सब्जेक्ट चूज़ करना पड़ता है, तो वो एक बहुत important you can say hurdle होता है उसकी लाइफ का, because जिन लोगों ने इसको सही से यूज़ कर लिया तो इसकी बहुत अच्छे चांसेस है कि वो आगे जाके अच्छे से अपनी लाइफ एक्सप्लोर कर सकते हैं।
हम्म। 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 आपको तो अपने फ्यूचर को लेकर कोई चिंता नहीं है कोई?
नहीं सर, चिंता एज सच नहीं है, Because जैसा कि दीदी ने कहा कि इस मेडिकल सेक्टर में जॉब सिक्योरिटी तो आपके पास है, because जैसे बॉन्ड की बात कर रहे थे वो, तो अभी मैंने कॉलेज में एडमिशन लिया तो मैंने 30 लाख रुपए का बॉन्ड भरा है कि अगर मैं डिग्री कंप्लीट करके कहीं और जाता हूँ तो I have to pay 30 lakh rupees to the organisation, ये है।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
और सर जहाँ तक हुई एक्सप्लोर करने की बात, तो 11th class में बच्चा उतना समझदार।
आपने 30 लाख का बॉन्ड भरा है जिस कॉलेज में आप पढ़ रहे हैं, गांधी मेडिकल कॉलेज में, और ये क्या है कि कहाँ जाऊंगा मैं तो?
जी सर, इसके लिए बॉन्ड ऐसा है कि the time I complete my medical degree, जब मेरा एमबीबीएस कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद मुझे एक साल तक कहीं भी गवर्नमेंट जहाँ मैं ड्यूटी लगाई, कोई रूरल एरिया में कोई छोटा सा गांव हुआ, जी सर, और वो जो एक साल तक मैं जॉब करूँगा वहाँ पे, तो वहाँ मुझे बिल्कुल पक्की सैलरी मिलेगी, बट ये एक रिमोट एरिया मुझे भेज दिया जाएगा जहाँ मुझे लोगों को सर्व करना है।
हाँ। ओके, अगर ऐसा नहीं हुआ तो 30 लाख आप देंगे। अच्छा अच्छा। हम्म। And it is equal to 30 lakhs जो आपको साल भर सैलरी मिलेगी।
नहीं सर, that is around जो नॉर्मल एक पे पे डॉक्टर्स को रखते हैं तो उसकी कुछ पर्टिकुलर अमाउंट सैलरी होता है जिसका मुझे आइडिया है नहीं अभी, तो एक सैलरी जॉब है, बट 30 लाख तक नहीं करता वो अमाउंट।
हम्म। मैं अनुराग जी की तरफ फिर आऊँगा। अनुराग, आप काफ़ी एक थिंकिंग माइंड के साथ सामने आते हैं हमेशा, जैसा राहुल का नेचर है, और बाकी लोग भी बहुत बढ़िया साउंड कर रहे हैं।
Thank you,
बहुत अच्छा लग रहा है मुझे आ, कि आप एक विजन, एक सोच के साथ बात कर रहे हैं आप सभी।
thank you.
मुझे ये बताइए कि 60% से ज़्यादा युवा हैं जो ग्रेजुएट, ग्रेजुएशन के बाद नौकरी नहीं है। फिगर्स हम देख रहे थे जब बात कर रहे थे राहुल के साथ और बाकी लोगों के साथ, अनुषा के साथ, तो हम ये देख रहे थे कि 2018 में किसानों से ज़्यादा सुसाइड युवाओं ने किया है जिनके पास नौकरियां नहीं थी।
सीन बहुत ही ग्रिम है, बहुत ही उदास कर देने वाला है, लेकिन उदासी से कुछ होगा नहीं, हमें देखना पड़ेगा। अब इस, इस लेग में, इस प्रोग्राम के, इस डिस्कशन के, मैं आप सबके सुझाव जानना चाहूंगा कि हम करें क्या, क्योंकि ये आपके बीच में भी एक बहुत हॉट टॉपिक होता है।
जी
क्या लगता है आपको हमें क्या करना चाहिए?
सर, ये एक प्रेशर की वजह से क्रिएट होता है जो एक सर्टन बच्चे की प्रति जो लोगों की और उनके माँ बाप की, उनकी फैमिली की और उनकी खुद की, इस वजह से ये सारी एक्सपेक्टेशंस जोड़ के जब अब खुद की एक्सपेक्टेशन हो जाती है एक बच्चे की, जो सक्सेस की डेफिनेशन होती है कि मैं ये नहीं बना या मैं ये नहीं कर पाया तो मैंने क्या किया, ये जो एक क्वेश्चन है ये हर बच्चे को कहीं ना कहीं हॉन्ट करता है, परेशान करता है, रात में जगाता है कि यार मेरे को तो ये करना था बट ये चीज़ नहीं हो पाई तो क्या मैं करूँगा, क्योंकि मेरी आइडेंटिटी ही वो बन गई कि मेरे को तो यही करना था।
हम्म, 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 हम्म,
अगर मैं जेई की बात करूँ, क्योंकि मैंने वो एक एग्जाम्पल अपनी लाइफ में पर्सनली देखा है, अगर लोग उस एग्ज़ाम से खुद को आइडेंटिफाई करने लगते हैं कि अगर ये नहीं हुआ तो मैं क्या करूँगा, मेरा तो ख़त्म है उसके बाद, मेरे पास लाइफ में दूसरा ऑप्शंस क्या है।
हम्म, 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 हम्म,
तो ये जो एक सबसे बड़ी दिक्कत है, जो माइंडसेट हमारे कभी भी हमारे को बचपन से इंडिया में माइंडसेट के ऊपर कभी बात नहीं होती, या एक बच्चे की मेंटल ग्रोथ के ऊपर बात नहीं होती कि उनकी एक हेल्दी माइंडसेट किस तरीके से बनाया जाए। देयर आर डिफरेंट डेफिनेशंस एक सक्सेस की जो हम बात करते हैं, हर, हर तरह की, की सक्सेस होती है, सिर्फ मॉनेटरी सक्सेस या सिर्फ पैसे से सक्सेस या स्टेटस से सक्सेस नहीं होती।
हम्म, हम्म,
उस डेफिनेशन को जिस दिन हमने चेंज कर दिया, हमने एक्सपेक्टेशन और रियलिटी के इस गैप को ब्रिज कर देंगे, वहाँ पे हम बहुत अपने यूथ को बचा लेंगे। क्योंकि अगर जब तक ही ये गैप बड़ा होता जाएगा, वहाँ बहुत उस गैप में हमारे को बच्चे गिरते हुए दिखेंगे।
हम्म, हम्म। अब इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट में जो Unemployment से जुड़ा है, पेरेंट्स को, सिस्टम को, किसको ज्यादा जिम्मेदार मानते
कहीं ना कहीं पेरेंट्स का भी रोल है, कहीं ना कहीं सिस्टम का भी रोल है। अ, अब किस चीज़ का कितना ज़्यादा वेटेज है वो आज की डेट में इतना क्लियर नहीं है, क्योंकि हमारे को एक अगर एक इंडिविजुअल बच्चे की हम बात करते हैं तो बहुत सारे फैक्टर्स डिटरमाइन करते हैं कि एक बच्चा किस तरीके से बड़ा होता है।
हम्म,
सोसाइटी एक बहुत बड़ा पार्ट है, जिस तरीके की बातें हम सुनते हैं पेपर में या हम लोगों से सुनते हैं या हम बातें करते हैं, वो बहुत डिटरमाइन करता है। पेरेंट्स हो गया, स्कूलिंग हो गई, हर एक चीज़ अपने आप में एक फैक्टर बनता है कि एक बच्चा किस तरीके से बड़ा होता है, उसका माइंडसेट क्या है। तो हर फैक्टर सर इस चीज़ में अपना एक पर्टिकुलर वेटेज होल्ड करता है कि हम किस तरीके से दुनिया को देखते हैं। क्या हमारी सक्सेस यही है कि हम इंजीनियर बनेंगे या हम डॉक्टर बनेंगे, या हम एक राइटर बन के या हम एक आर्टिस्ट बन के भी उतनी खुश रह सकते हैं।
हम्म,
सर सक्सेस कोई डिफाइन नहीं करता, आपकी सक्सेस सिर्फ आप ही डिफाइन करते हैं। बट वो डेफिनेशन कहाँ से आती है हमारे को वो चीज़ समझनी है।
हम्म,
क्या वो डेफिनेशन हमने खुद ने क्रिएट करी हुई है या सोसाइटी ने हमारे लिए वो डेफिनेशन क्रिएट करी है।
लेकिन आप ये मानते हैं कि आप जिस स्कूल में पढ़े, मैं नाम नहीं जानना चाहूँगा, उस स्कूल के बाद जब आप जेईई क्लियर करके जब आप आईआईटी में गए, तो आईआईटी वो इंस्टीट्यूशन था जिसने आपको गढ़ा। उसके पहले का जो आपका इंस्टीट्यूशन था उसका बहुत कंट्रीब्यूशन आपकी पर्सनैलिटी या आपके असर्टिवनेस में नहीं था।
सर मैं ऐसा नहीं करूँगा, मैं तो उल्टा ये भी कहूँगा कि जितना मेरा स्कूलिंग का प्रभाव रहा है that has made a very significant difference.
हाँ।
जहाँ मैं हूँ उस व-, जहाँ जिस वजह से मैं हूँ वो स्कूलिंग का उसमें बहुत बड़ा पार्ट था।
हम्म।
जिस तरीके का एनवायरनमेंट मेरे को मिला था, जिस तरीके के दोस्त थे मेरे, जिस तरीके की आज मेरी पर्सनैलिटी है, हर चीज़ उसमें ऐड हुई है। जहाँ मैं आज, जो मैं आज हूँ उसमें स्कूलिंग का भी बहुत बहुत सिग्निफिकेंट पार्ट रहा है।
जी। मतलब हम ये भी माने कि ये भी पूरा सच नहीं है, कई जगह उसका एक कंट्रीब्यूशन है।
बिल्कुल बिल्कुल।
आ, मैं फिर आऊँगा अंजलि की तरफ और उसके बाद फिर अनुषा की तरफ। आ, अंजलि, जिस तरह का डायलेमा आपके मन में था, ऐसा बहुत सारे लोगों के मन में होता है। कोटा जैसी जगह जो हैं वो कई बार टॉर्चर कैंप्स बन जाते हैं युवाओं के लिए, कि आप वहाँ ढकेल दिए जाते हो एक दस बाई बारह के कमरे में, जहाँ आपको एक शेड्यूलिंग पर आना है, टिफ़िन में वही ऊबा देने वाला भोजन आता है, आपको वो खाना है, कोई सिनेमा हॉल नहीं, कोई मॉल्स नहीं, कुछ नहीं, और वहाँ आप पढ़ते हैं। ये पेरेंट्स की इच्छाएँ हैं या हम मानते हैं कि आगे बढ़ने का ही। आपको क्या लगता है, सरकार जिम्मेदार है इसके लिए, या हमारे पेरेंट्स की आकांक्षाएँ जिम्मेदार हैं, या खुद युवा का भ्रमित होना इसके लिए जिम्मेदार है?
सर मैं कहूँगी कि पेरेंट्स और युवाओं का भ्रमित होना दोनों, अ, क्योंकि सबको लगता है कि ये बहुत बड़ी बड़ी जॉब्स हैं, इसमें एक बार मिल जाएगा हमें जॉब, हमारा फ्यूचर सिक्योर हो जाएगा, और सब लोग लगे रहते हैं कोशिश में कि हो जाएगा हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
पर ये अनुषा ने जैसे कहा कंपटीशन कितना है, कोई इन, मतलब एज अ सेल्फ इंडिविजुअल सबके लिए वो पार करना इजी नहीं होता।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
एक खुद की भी कितनी प्रतिभा है वो एक इंसान को पता होनी चाहिए कहीं ना कहीं। अगर सौ लोग,
ये बताए कौन? खुद की प्रतिभा ही तो वो यूरेका है जो हमें पता होना चाहिए एक राइट टाइम पर कि मैं एक्टर हूं, मैं जर्नलिस्ट हूं, मैं डॉक्टर हो सकता हूं, मैं इंजीनियर हो सकता हूं, मैं, मैं ये हूं, क्योंकि वही मेरी खुशी है जिसकी बात अनुराग कर रहे थे बार बार कि मैं तो खुद शायद अंजलि आ, एक, एक किसी कंपनी में सीईओ होके खुश नहीं होती, लेकिन एक फैशन डिजाइनर होके वो तितली की तरह उड़ सकती है।
हाँ, हम्म, यस सर। सर एक और बात है, अगर हम इंसान को रिसर्च के ऊपर और अगर मतलब स्कूल में अगर हम बुकिश लैंग्वेज से ज़्यादा अगर टीचर्स फोर्स करें या टीचर बच्चों को बोलें कि रिसर्च के ऊपर ज़्यादा पढ़ाई करो या रिसर्च करो, आप घूमो, आप देखो चीज़ें, और फिर असाइनमेंट्स भी अगर हमें वैसे ही मिले तो शायद एक बच्चा खुद को जान पाएगा कि मेरे को ये पसंद है, मुझे ये पसंद है।
हम्म, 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 हम्म।
Because book he book में हम वो ही पढ़ लेते हैं, हम एग्ज़ाम दे देते हैं, हम पास हो जाते हैं, हम नेक्स्ट क्लास में चले जाते हैं।
आपने बड़ी खूबसूरत बात कही और निदा फाजली ने एक शेर कहा है जो सोच आपकी है, धूप में निकलो घटाओं में नहा कर देखो, जिंदगी क्या है किताबों को हटा कर देखो।
Yes sir, definitely reality
reality, reality का एक्सपोजर, धूप में निकलो, घटाओं में नहा कर देखो, मतलब जिंदगी क्या है ये आउटसाइड जब आप जाओगे तो है। जी अपनी बात।
तो है।
हम्म।
तो बस यही है सर, हमें ज़्यादा रिसर्च एजुकेशन पे ध्यान देना चाहिए, स्कूल्स को भी, कॉलेजेस को भी। और बाकी पढ़ाई तो हम कर ही रहे हैं, वो तो हो ही जाएगी, साथ साथ में एग्ज़ाम भी हम दे ही देंगे।
लेकिन आप सबने अभी सरकार पर हमले नहीं किए, क्या आप लोग मानते हैं सरकार बहुत जिम्मेदार नहीं है या थोड़े झिझक रहे हैं आप ये कहने में?
सर पैटर्न स्कूल मतलब एजुकेशनल जो रिफॉर्म्स हैं वो थोड़े हैं ऐसे कि पुराना कोर्स चलाए जा रहे हैं, चलाए जा रहे हैं, तो सरकार को वो भी देखना चाहिए कि टाइम टाइम पे कोर्स बदलते रहो ताकि स्टूडेंट्स भी फ्रेश टॉपिक पढ़ें।
और वो कोर्स नौकरी दिलाने वाला है कि नहीं है?
है या नहीं है, पता चला हम पढ़ रहे हैं 1999 का, आ 2015 में से रहा है कुछ, तो हम बहुत पुराना कभी कभी पढ़ लेते हैं पर वो पूछ नया लेते हैं, हमें उतना आइडिया नहीं होता कभी कभी, हमें वो चीज़ें पढ़ाई नहीं जाती हैं।
हम्म हम्म हम्म
काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ में ऐसे कोर्स अभी भी चल रहे हैं पुराने वाले, तो ये थोड़ा देखना चाहिए इन लोगों को कि एकदम अपडेटेड रहे हम हमारी एजुकेशन और सब कुछ, तो जाके एक इंसान जिसको वो जॉब चाहिए वो ले भी पाए और अपने इंटरव्यू सब अच्छे से क्रैक कर पाए।
हम्म हम्म हम्म। और मुझे ये भी लगता है आप सब सहमत होंगे कि हमारा जो एजुकेशनल करिकुलम है वो ग्लोबल पैरामीटर्स पे कहाँ है।
हम्म।
अगर आज यहाँ पर डॉक्टर चावला अपना कोर्स कर रही हैं तो क्या अमेरिका में इन्हें कोई टेस्ट देना पड़ेगा जैसा मैं सुनता हूँ? तो ये क्यों है, ये बाइंडिंग्स क्यों है? ये शायद इंटरनेशनल प्रोटोकॉल का हिस्सा हो सकती है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि ग्लोबल पैरामीटर्स में कि ये अमेरिका जाएं और वहां बिल्कुल फिट हो जाएं, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। आपको क्या लगता है?
सर इस बात पे मैं ऐड करना चाहूँगी कि जब हम एमबीबीएस करते हैं तो फर्स्ट ईयर में एनाटमी सब्जेक्ट होता है, उसकी एक फेमस बुक है बीडी चौरसिया।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो वो बुक जब मेरे फादर ने एमबीबीएस किया था 1982 में, तब उन्होंने वो वही बुक पढ़ी थी।
हाँ, हाँ।
मैंने अभी भी वही बुक पढ़ी है and I am very sure इन लोगों को भी वही बुक पढ़ाएंगे।
बाप रे।
तो सर उसके एडिशंस चेंज हो रहे हैं, पर उस एडिशंस में जितनी अपडेट आ रही है वो उस वो जैसा आपने कहा कि वो ग्लोबल पैरामीटर पे रहने लायक नहीं है, मतलब वो उस हिसाब से अपडेट नहीं हो रही है हमारी जो एजुकेशनल सिस्टम है जिसको होना चाहिए।
हाँ हाँ, कमाल है, मतलब इतना सब कुछ दुनिया में आ चुका है, डिजिटल प्लेटफॉर्म है, तमाम चीज़ें हैं, लेकिन हम रिसर्च, जो बात अंजलि कह रही थी, अनुषा उससे बिल्कुल इत्तेफाक करती। मैं राहुल की तरफ चलूँगा। राहुल, आपको क्या लगता है, सरकार जिम्मेदार ज़्यादा है या सरकार पल्ला झाड़ लेती है, दावे तो करती है कि नौकरी देंगे, किसी भी पार्टी की सरकार हो, मैं ये नहीं कहता कि कोई पार्टी बहुत अच्छी है कोई पार्टी बहुत ख़राब है, सभी राजनीतिक दल, शायद उनकी मजबूरी है कि एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का जब इशू आता है तो वो फंस जाते हैं, क्योंकि वो बहुत सारी चीज़ों से जुड़ा हुआ है। आपने क्या महसूस किया?
सर I don't think कोई गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा उस पर उनके कारण की वजह से हमको एम्प्लॉयमेंट में प्रॉब्लम आ रही है।
हम्म
because government तो सिर्फ पाँच साल के लिए आती है, हर पाँच साल में हर स्टेट गवर्नमेंट, हर सेंट्रल गवर्नमेंट बदल जाती है। प्रॉब्लम हमारा सिस्टम है।
हम्म
System is the main issue कि लोगों को एम्प्लॉयमेंट नहीं मिल रही है।
हम्म
जैसे मैं आपको कहना चाहूँगा, जैसे लोग स्किल डेवलपमेंट की बात करते हैं, कॉलेजेस में बहुत कम सिखाया जाता है। जब मैं पहले इंटर्न करने गया था तो पहले दिन मेरे को इंटर्न पे जो हमारा इंस्ट्रक्टर था उसने मुझे बोला तुम्हें क्या क्या आता है सब बताओ। मैंने उसे कुछ पंद्रह बीस चीज़ें टॉपिक्स बताए जो जो मुझे आते हैं। उसने मुझे बोला ये अस्सी साल पहले पढ़ाया जाता था। तो मैं शॉक हो गया। मैंने कहा मैं आईआईटी में आके मुझे अब अस्सी साल पुरानी चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं।
हाँ।
मैं प्रोफेसर्स के पास गया कि सर आपने इंटर्न लगवाई थी, हम यहाँ गए और हमें अस्सी साल पुरानी चीज़ें पढ़ा रहे हैं। तो बोलते हैं हाँ अस्सी साल पुरानी चीज़ इसलिए पढ़ा रहे हैं, हम तुम्हें पढ़ना सिखा रहे हैं, हम तुम्हें लेटेस्ट चीज़ नहीं सिखा रहे हैं, हम तुम्हें पढ़ना सिखा रहे हैं, तुम जहाँ बाहर जाओगे तुम खुद सीख लोगे। तो ये एक फ़र्क है इंडियन एजुकेशन सिस्टम का और बाहर के एजुकेशन सिस्टम का।
अस्सी साल पुराने सिस्टम से कैसे सीख लेंगे ये पूछ नहीं सकते शायद हम उनसे, क्योंकि वो फिर, हाँ, वो फिर वो भद्रता का उल्लंघन हो जाएगा और ये हमें सिखाया गया है कि सम्मान करिए, इससे ज़्यादा मत पूछिए।
नहीं पूछ सकते। और सर I think एक और रीज़न है कि बचपन से हम लोग पढ़ाई को बहुत अलग तरीके से देखते हैं। मतलब
अच्छा, मुझे माफ़ कीजिएगा मैं रोक रहा हूँ, आप मुझे हाथ उठाकर आप सब बताइए, सरकार को ज़्यादा जिम्मेदार मानते हैं, सिस्टम को मानते हैं? सिस्टम सरकार अलग-अलग है क्या, ये भी मैं जानना चाहूँगा। जी,
मेरे हिसाब से सिस्टम ज़्यादा ख़राब है।
सिस्टम।
System sir, system.
Anusha?
Sir जैसे इन्होंने कहा सरकार तो पाँच साल के लिए आती है फिर चली जाती है, तो ब्लेम तो सिस्टम पे ही जाना चाहिए।
हम्म, आप भी सिस्टम।
मेरे हिसाब से सरकार और सिस्टम इनसेपरेबल नहीं है, because जो सिस्टम है, भले ही सरकार पाँच साल के लिए आती है, लेकिन पाँच साल वही सरकार उस सिस्टम को डेवलप कर सकती है, उसी को कंट्रोल करती है।
हम्म हम्म हम्म
तो उन दोनों को सेपरेबली हम ले नहीं सकते कि सरकार को अलग कर दें, सिस्टम को अलग कर दें, because कहीं ना कहीं वो सिस्टम कोई।
ये ये बिल्कुल ठीक बात है, यानी सिस्टम का दूसरा नाम ही सरकार है और सरकार का दूसरा नाम सिस्टम है।
जी सर, सरकार एक टेम्परेरी सिस्टम है, ये कह सकते हैं।
हाँ, एक टेम्परेरी सिस्टम हम कह लें, लेकिन सिस्टम को बदलने के लिए ना सरकारें बहुत उत्सुक नज़र आती हैं और ना हमारे एजुकेशनिस्ट जो हैं वो बदलने के लिए न, मतलब कमाल है कि 82 में जो चौरसिया साहब पढ़ा अनुषा ने, अनुषा के पिताजी ने, वो अनुषा पढ़ रही हैं और चतुर्वेदी जी आप भी वही पढ़ेंगे। मतलब <laughs> 80 साल पुरानी चीज़ राहुल जी को ये कह के समझाई जाती है कि साहब ये तो आप बाकी आप सीख ही लोगे, तो भैया आप काहे के लिए हैं? क्या लगता है आपको, क्या लगता है कैसे हम ये बेरोजगारी का ये जो दानव है इसको कैसे हम दशहरे पे रावण को तो हम जला देते हैं, इसको कैसे खत्म कर सकते हैं?
सर जहाँ तक मेरा सोचना है, थोड़ा सा स्कूल से ही बच्चों को, स्कूलिंग से ही उनको बाहर के वर्ल्ड का एक्सपोजर मिलना चाहिए थोड़ा सा, बिकॉज कई चीज़ें डेवलप हुई, सी सी आया, बहुत सारी चीज़ें आई, असेसमेंट्स वगैरह का मेथड्स आए, बट उसमें था क्या कि कहीं ना कहीं lack of monitoring, proper organisation की कमी के चलते वो सिर्फ सब्जेक्ट और उसके मार्क्स पर ही सिमट कर रह गए।
हम्म हम्म
इसका सर सही तरीका ये होना चाहिए, जो मुझे लगता है, हो सकता है ये गलत हो, बट ये कि जो जो भी सिस्टम्स आए, चाहे वो सीसी सीसी हो या कुछ हो, बच्चे को मार्क्स के बाउंड बाउंडेशन से फ्री कर देना चाहिए। बच्चे को बस मन में ये रहे कि हाँ आज मैं कुछ सीख के जाऊंगा यहाँ से, कहीं ना कहीं मार्क्स उस पर अफेक्ट ना डालें, लेकिन साथ ही उसके ये सब करने से पहले बच्चे के माइंड में ये क्लियर करना चाहिए कि अगर ये चीज़ है तो उसको लाइटली नहीं लेना, बस क्योंकि बच्चे ज़रा में उस चीज़ को फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं।
हम्म।
तो सर ये चीज़ पहले उनमें मन में मन में डेवलप करो कि ये सब चीज़ें जो है स्किल डेवलपमेंट के लिए हो रही है, ताकि वो उसको सीरियसली लें और फिर इस तरह उसको आगे बढ़ाना चाहिए।
आप क्या जोड़ना चाहेंगे सर?
सर मेरा ये मानना है कि सर जो युवा है सर, आज की डेट में वो सेल्फ डिपेंडेंट बनना नहीं चाहते।
हम्म हम्म हम्म
सेल्फ डिपेंडेंट कोई भी नहीं है, सब चाहते हैं कि हमें नौकरी दे दी जाए।
हम्म क्यों नहीं बनना चाहते? बनना क्यों नहीं चाहते?
सर अब ये इस चीज़ को हम खामी कहें युवाओं की या कुछ कहें, बट
सहमत हैं आप Anurag ji?
So for the most part मैं इस चीज़ से कहीं ना कहीं अग्री करूँगा, क्योंकि मैं अपने कॉलेज में भी ये चीज़ देखता हूँ कि बहुत कम ऐसे लोग हैं जो आ, कोई एंटरप्रेन्योरशिप जैसी चीज़ या बिजनेस जैसी चीज़ में घुसना घुसने की इच्छा रखते हैं कॉलेज से निकलते से ही।
हाँ।
वो चाहते हैं कि हमारे हम निकलें और हमारे लिए सामने जॉब्स होनी चाहिए। मेरे काफ़ी दोस्त हैं जो अभी हमारा प्लेसमेंट सीज़न चल ही रहा है, काफ़ी हद तक सबके प्लेसमेंट्स हो ही गए हैं एंड वो खुशी झलकती है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं वो एक एक्सपेक्टेशन भी थी कि हम यहाँ पे आ रहे हैं तो हम कुछ लेके निकलेंगे, तो वो कहीं ना कहीं वो झलकती है वो।
मतलब एक बहुत स्टीरियोटाइप मानसिकता इस देश में अधिकांश युवाओं की है और वो चाहते हैं पकी पकाई टाइप की नौकरी उनको तुरंत मिल जाए, प्लेसमेंट हो जाए उनका।
जी। हाँ सर, निकलते से ही कहीं ना कहीं वो आ, होना चाहिए।
हाँ, और उसके लिए उनके पेरेंट्स की अपेक्षाएं जो उनकी पीठ पे लदी रहती हैं बैग की तरह हमेशा, वो बड़ा कारण है। जी, बहुत अच्छी बात कही आपने।
सेल्फ डिपेंडेंस की बात मैंने कही, हमें स्वयं में आत्मनिर्भर तो बनना होगा, ये बात में कोई दो राय है नहीं, क्योंकि बेरोजगारी को कम करने के लिए सरकार बेरोजगारी भत्ता दे दे या फिर कुछ और चीज़ दे दे तो उससे बेरोजगारी खत्म नहीं हो जाएगी।
हम्म हम्म
जब तक युवा स्वयं में सेल्फ डिपेंडेंट नहीं होगा, आत्मनिर्भर नहीं होगा, तो मेरे ख्याल से बेरोजगारी खत्म करना बहुत मुश्किल हो जाएगा।
हम्म हम्म
और मैं इसका जिम्मेदार हर एक फैक्टर को मानता हूँ।
हम्म हम्म
मैं माता पिता को तो बिल्कुल नहीं कहूँगा, क्योंकि जो सब जैसा कि लोग बोलते हैं कि माता पिता भ्रमित हो जाते हैं, वो हमें कहते हैं माता पिता भ्रमित होते हैं तो वो हमारे भले के लिए होते हैं।
हम्म हम्म।
मेरे ख्याल से वो चाहते हैं कि हम कुछ बन जाएं, इंजीनियर डॉक्टर भी बनाना चाह रहे हैं तो वो हमें कुछ अच्छा देखना चाहते हैं।
मैं आई लाइक ये श्रवण कुमार एटीट्यूड।
ये बहुत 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 बढ़िया है माता पिता के प्रति, कम से कम भारतीय संस्कृति में तो बड़ा अच्छा माना जाता है, लेकिन आपसे डिसएग्री होने वाले लोग यहीं बैठे होंगे यार।
Yes sir, but यस सर, बट मेरे ख्याल से मुझे ये लगता है कि आदमी जो रहता है, उसको जो एक इंसान है उसको अपनी जो कैपेबिलिटी है वो कोई बता नहीं सकता, वो उसको स्वयं ढूंढनी पड़ती है।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
वो जब तक खुद में एक्सप्लोर नहीं करेगा, वो खुद की कैपेबिलिटीज़ को जानेगा नहीं।
लेकिन एक गुरु तो लगता है यश जी जो आपको बताता है कि अपने भीतर जाओ, अपने भीतर जाके समझो तुम ये हो।
Yes sir, yes sir.
एक एक गुरु तो कृष्ण अर्जुन के लिए थे, तो ये इसके बिना हम कैसे समझेंगे कि हम हैं क्या? कंक्लूड करूँगा मैं, कुछ आप लोगों के सजेशंस और हों जो आपको लगता हो। बिल्कुल अंजलि कुछ कहना चाह रही। हाँ।
सर जैसे फॉरेन में होता है कि बच्चा चौदह पंद्रह साल का होता है और उसको बाहर बोल देते हैं कि जॉब करो अपना कमाओ। सर कितने होते हैं मैकडी में काम करते हैं लोग, यहाँ करते हैं।
हम्म। आपको किसने रोका है चौदह साल में जॉब करने से?
वही सर, सर पेरेंट्स होते हैं सर, वो फीड करते हैं अपने बच्चों को कि नहीं ठीक है दे तो रहे हैं, हम पैसे दे रहे हैं ना, पढ़ो।
मतलब ये हमारे पेरेंट्स हैं जिन्होंने हमको लल्लू टाइप बना दिया है।
कई कई तो हैं सर। अब मतलब
मेरे पेरेंट्स भी शायद ऐसे थे, उन्होंने मुझे कभी बाहर नहीं धकेला। जी।
बच्चे सर, सर वही सोचते हैं ट्वेल्थ पास हो जाएगा फिर कुछ कोई सी अपन ये कर लेंगे, अंडर ग्रेजुएशन कर लेंगे, डिग्री आ जाएगी, जॉब मिल जाएगा। मुझे लगता है कि फिफ्टीन सिक्सटीन जब एक बच्चा मेंटली प्रिपेयर्ड हो जाता है, समझदार हो जाता है, फिर उसको बाहर दुनिया में छोड़ देना चाहिए कि अभी से ही इंडिपेंडेंट बनना शुरू हो जाओ, इंडिपेंडेंट बनना शुरू हो जाओ।
हम्म हम्म हम्म
तो अगर वो उस बंदे के फोर्टीन फिफ्टीन की एज से अगर उसको लगेगा कि हाँ मुझे खुद करना है, मुझे खुद कमाना है, तो वो अपॉर्चुनिटीज़ वैसी उसे और मिलती जाएंगी, उसका एक्सपीरियंस बढ़ेगा।
हम्म
ये सब प्रेफर सब मैटर करता ही है। अगर आप बाहर कोई जॉब वॉब लेने जाते हैं तो ये मैटर करता ही है।
हम्म हम्म
तो मुझे लगता है कि बच्चों को छोटी एज से इंडिपेंडेंट खुद बना देना चाहिए।
हम्म अनुराग,
जब हम Unemployment टैकल करने की बात आती तो मेरे दिमाग में सबसे महत्वपूर्ण और सबसे पहला पॉइंट यही आता है कि हमारे को जॉब सीकर से, जॉब सीकिंग मेंटालिटी से हटके जॉब क्रिएशन पे जाना चाहिए, क्योंकि हम अपने लिए तो काम ढूंढ ही लेंगे इसमें, लेकिन हम अपने साथ दस और पंद्रह और लोगों को नौकरी दे सकते हैं।
बहुत बढ़िया, बिल्कुल ठीक। हम्म चेक।
तो इसका जो एक्सपोनेंशियल इफेक्ट आ सकता है उसका पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है।
हम्म
जहां हम इस चीज़, इस मेंटालिटी को चेंज कर दिया कि हमने जॉब ढूंढ, जो एक्सपेक्टेशन है कि यार हमारे को जॉब चाहिए, हम जिस दिन वहाँ से उठ के हम खुद अपने लिए और चार और लोगों के लिए जब जॉब बनाना शुरू करेंगे, बहुत लार्ज स्केल पे इस प्रॉब्लम को टैकल किया जा सकता है। एंड इसमें कहीं ना कहीं सरकार का बहुत महत्वपूर्ण रोल है कि इस प्रोसेस को किस तरीके से वो फैसिलिटेट कर सकते हैं कि हम बिजनेसेस को या हम एंटरप्रेन्योरशिप को या हम किसी भी तरह के स्मॉल बिजनेस को या लार्ज बिजनेस को हम किस तरीके से फ्रंट फुट पे ला सकते हैं, क्योंकि यही है जो अगेन हमको लगता है कि हम चार और लोगों को दे देंगे तो इससे क्या होगा, लेकिन जब चालीस लोग और ये करेंगे तो आप दो सौ का नंबर इस तरीके से क्रॉस कर सकते हैं बहुत आसानी से।
बहुत अच्छी बात कही आप, वेरी ट्रू। हम्म
तो जिस, जिस स्केल पे हम इस चीज़ को बढ़ा सकते हैं सरकार के पास पोटेंशियल है। एंड इस पैंडमिक ने हमारे को एक चीज़ बहुत अच्छी बताई है कि सरकार अगर चाहे तो सिस्टम में पैसा पंप करके बिजनेसेस को आगे बढ़ा सकती है।
हम्म।
अगर ये चीज़ का रिलक्टेंस ख़त्म हो जाता है सरकार के प्रति तो हम बहुत बहुत इस चीज़ में ग्रो कर सकते हैं।
ठीक बात। मेरे ख्याल से ये बहुत शानदार बात आपने कही और राहुल भी कुछ इसी तरह से साउंड कर रहे थे इसके पहले। राहुल।
हाँ सर, ये पॉइंट तो मेरा दोस्त ने कह ही दिया कि एंटरप्रेन्योरशिप अगर हम बढ़ाएंगे तो बहुत बेटर होगा, बट मैं एक अलग पॉइंट कहना चाहूँगा कि यहाँ हम जब बचपन से हमेशा हम कभी उत्तम बनना नहीं चाहते, हम श्रेष्ठ बनना चाहते हैं।
बिल्कुल कीजिए। हाँ जी। हम्म। हम्म।
I don't know how many have read Mahabharata और Gita, but I was very influenced.
आप उत्तम और श्रेष्ठ को कैसे डिफरेंशिएट करेंगे?
हाँ, तो I can tell you the difference.
हाँ।
सो अगर आप उत्तम बनना चाहते हैं तो आप सिर्फ ज्ञान लेना चाहेंगे, आपको इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए कि सामने वाले का कितना ज्ञान है, ज़्यादा है या कम है, मुझे उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए।
हम्म। हम्म। हाँ।
मैं जो चीज़ में ज्ञान लेना चाहता हूँ वो मुझे उस पर फोकस रखना और वही ज्ञान लेना है।
हम्म।
जब सर्वश्रेष्ठ बनना चाहेंगे तो आपको हमेशा हमेशा भी देखते रहेंगे कि पड़ोस में कितना बच्चा काम कर रहा है। जैसे जब भी आपके बचपन में आपके कितने नंबर आते हैं, हमेशा बच्चे मम्मी पूछती है टॉपर के कितने नंबर आए थे। तो ये कंपैरिजन जो है ना स्टार्टिंग से ही है हमारी बॉडी में।
हाँ।
जैसे जब मैंने गीता पढ़ी थी तो एक बहुत अच्छा पॉइंट था कृष्ण का, जब कर्ण मरने वाले थे तो कर्ण कृष्ण को कहते हैं कि मैंने इतनी मेहनत करी, इतनी मुश्किल से आर्चरी सीखी और आज मैं श्राप के सारा ज्ञान भूल गया हूँ, तो ये तो मेरे नाइंसाफ़ी हुई।
हम्म।
तो कृष्ण कहते हैं तुम कभी भी धनुर्विद्या सीखना ही नहीं चाहते थे, तुम हमेशा अर्जुन से सर्वश्रेष्ठ बनना चाहते थे, तुम सर्वश्रेष्ठ बनने के चक्कर में कभी धनुर्विद्या पे फोकस नहीं कर पाए। अगर तुम उत्तम बनना चाहते तो सिर्फ फोकस चाहिए था ना, तुम्हें कोई मेहनत करनी पड़ती ना कुछ करना पड़ता, तुम अपने आप वो ज्ञान पा लेते।
हम्म।
तो आज के सिस्टम में हम ज्ञान को फोकस नहीं कर रहे हैं, सर्वश्रेष्ठ बनने में लगे हैं, इसलिए हम मेहनत भी ज़्यादा कर रहे हैं, फल भी कम मिल रहे हैं उस हिसाब से।
यानी हम प्रतिस्पर्धा की अंधी रेस में हैं और हम अपने ऊपर फोकस ना करके हम ये देख रहे हैं कि हम दूसरे से कैसे बेहतर हो सकते हैं। अनुषा।
सर, अ, मैं ये कहना चाहूँगी कि अभी जैसे अभी आज की पूरी कॉन्वर्जेशन थी उसमें सब लोगों ने ये कहा कि हमें हमारे इंटरेस्ट को परस्यू करना चाहिए।
हम्म।
सर, मैं ये कहना चाहूँगी कि ज़रूरी नहीं है, मतलब for most of the people their interest are their strengths, पर कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनको ऐसी चीज़ों में इंटरेस्ट होता है जो उनकी स्ट्रेंथ नहीं होती, तो वो उसको उसी को अगर अपना करियर बनाने जाएंगे तो they will not be successful at any time. उसको वो एज अ साइड प्रोफेशन रख सकते हैं, एज अ रिक्रिएशन रख सकते हैं, but I think strength should be given more importance, क्योंकि, uh, एट द एंड सबको एटलीस्ट जैसे उन्होंने कहा कि उनके पास खाने की टेंशन नहीं है, उनके पास रहने की टेंशन नहीं है, at least you have to make yourself उतना केपेबल। तो उसके लिए अगर आप अपनी एक ऐसी इंटरेस्ट पे जाएंगे जिसमें you are not good at, you will not be able to do anything. तो मेरे हिसाब से ये थोड़ा कॉन्ट्रोवर्शियल है कि अपन को अपना इंटरेस्ट परस्यू करना चाहिए। We should tally कि हमारे इंटरेस्ट और हमारे स्ट्रेंथ्स कहाँ कहाँ लाई कर रहे हैं और हमें एक एक ऐसा मीडियोकर वो वे बना के उसको परस्यू करना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है।
यश।
सर जो हमारा यूथ है सर, उसको सर हमें जो गवर्नमेंट है और जो सिस्टम है सर, उसको जैसे नए नए स्टार्टअप्स जो हो रहे हैं, हमें स्टार्टअप्स को फंडिंग करनी चाहिए सर।
हम्म। हम्म।
स्टार्टअप्स को फंडिंग करेंगे तो उस हिसाब से सर हमारे जो नए बिजनेसेस हैं, नए लोग जो स्टार्टअप्स लगाएंगे वो अदर लोग का एम्प्लॉय कर सकते हैं, ठीक है।
हम्म।
Unemployment से इससे भी एक थोड़ा सा कम हो सकता है।
हम्म।
और स्टार्टअप्स को फंडिंग देने की काफ़ी सारी योजनाएं हमारी सरकार चला भी रही है और मेरे ख्याल से इसको और बढ़ावा देना चाहिए। ये काफ़ी एक मेन मुद्दा बन सकता है। और सबसे आखिरी में एक पॉइंट बोलना चाहूँगा कि जो हमारा युवा है सर, मेहनत करने से कतरा रहा है।
हम्म।
मेहनत करने से कतराने से सर मेरे ख्याल से ये सब चीज़ें सही नहीं हो पाएंगी, क्योंकि जो मैंने पहले भी बात कही थी, सेल्फ डिपेंडेंट बनना पड़ेगा।
बिल्कुल ठीक बात।
जब तक हम खुद में सेल्फ सफिशिएंट या सेल्फ डिपेंडेंट नहीं बन जाते तो Unemployment जैसे मुद्दे हमेशा रहेंगे सर।
डायलॉग फिल्मी लगे लेकिन है, बात सही है कि युवा को कहना चाहिए मैं नौकरी लेना नहीं, नौकरी देने की तरफ आगे बढ़ूंगा।
बात सही है सर।
ये टाइप का एटीट्यूड चाहिए, बड़ा कठिन है लेकिन होना चाहिए, जिस, जिसकी बात अनुराग ने की।
Yes sir.
जी
सर, स्टार्टअप्स की फंडिंग का जो पॉइंट उठाया मैं उससे कम्प्लीटली एग्री करता हूँ, because कोई भी स्टार्टअप शुरू करने के लिए सबसे शुरू में लगती है कैपिटल। कैपिटल के बाद अब वो आप जो अमाउंट लगा रहे हो उसमें, अब क्या पता वो डबल होके वापस आए या हो सकता है वो डूब जाए। तो सर इसके का, और इसको जब हम कंपेयर करते हैं जॉब से, तो सर वहाँ हमको मिलती है जॉब सिक्योरिटी कि इनकेस अगर आपको गवर्नमेंट जॉब मिली है तो आपको पी, आपका जीपीएफ कटता जाएगा, आपको रिटायरमेंट में जीपीएफ मिलेगा, मंथली सैलरी मिलेगी, आपको बस ऑफिस आवर्स में जाके काम करना है।
हम्म।
तो सर कहीं ना कहीं वो उससे आकर्षित होकर युवा वहाँ जाते हैं। तो सर स्टार्टअप्स की फंडिंग एक बहुत अच्छा पॉइंट है जिसको प्रमोट करना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल, और जो बात अनुराग ने कही और जिस पर तमाम युवा साथियों ने मोहर लगाई, चंद दिनों पहले एक अखबार के कॉलम में जो इस तरह की पॉजिटिव स्टोरी कोट करते हैं, मुंबई के एक व्यक्ति की कहानी थी जो एक लीडिंग पिज़्ज़ा कंपनी में नौकरी करते थे और तीस चालीस हज़ार रुपये महीने कमाते थे। वन फाइन मॉर्निंग उनके दिमाग में ये विचार आता है कि मेरा अपना स्टार्टअप होना चाहिए, और उन्होंने फील किया कि शाम को लोग जब घर लौटते हैं, अपनी गाड़ियों में होते हैं, तो उन्हें भूख लगती है और उन्हें चाय की भी ज़रूरत होती है और कुछ गरम-गरम खाने की भी इच्छा होती है, क्योंकि वो खुद भी जब शाम को लौटते थे तो उन्हें लगता था कुछ मुझे सिग्नल पर ही मिल जाता अगर तो कितना अच्छा होता। तो उन्होंने इसी भाव के साथ एक स्टार्टअप शुरू किया। उन्होंने वड़ा पाव रखा उसमें और कुछ और चीज़ें रखी और उसको लेकर पाँच दिन तक उन्होंने मुफ्त में हर सिग्नल पर जाकर बांटा, क्योंकि शुरू में ये स्थिति थी कि लोग ये सोचते थे कि ये कुछ मांगने आ रहे हैं तो कांच चढ़ा लेते थे उन्हें देखकर। तो उन्होंने उसमें एक पत्र लिखा कि ये फ्री में पाँच दिन आपको दिया जाएगा, जबकि फ्री में घर पर नहीं बताया था उन्होंने, क्योंकि घर पे पत्नी और माँ ने इसकी बहुत आलोचना की कि अच्छी नौकरी छोड़ के आप स्टार्टअप पे क्यों जा रहे हो। तो उन्होंने पर्चा रखा उसमें कि ये फीडबैक लेने के लिए एक बड़ी कंपनी का इनिशिएटिव है, तो लोगों ने मुफ्त में, जैसा हमारे देश की परंपरा है, जो भी मिल जाए हम बड़े प्रेम से ले लेते हैं। तो हमने वो पिज़्ज़ा ले लिया और पांचवें दिन के बाद वो बिकने लगा। आज उस आदमी के साथ तीस से पैंतीस लोग हैं और उसका कहना है कि मैं करीब करीब इस साल तीस लाख का मुनाफा कमा रहा हूँ और आगे जाकर मैं सौ लोगों को रोज़गार देने वाला हूँ। यही सबसे बड़ा मंत्र है कि रोइए मत, परेशान मत होइए, आगे बढ़िए। बहुत ही मज़ा आया इन युवाओं के साथ बात करके और बोलो बोलो मुंह खोलो के अगले एपिसोड में एक और सब्जेक्ट को लेकर आपसे मिलेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।